नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Parva Tyohar Totke.
जब लड़कियों के चेहरे पर या मूछों में ओठ के ऊपरी वाला जो हिस्सा होता है, यहाँ पर बाल आ जाती है तो पूरे चेहरे का ग्लो ही कम हो जाता है, क्योंकि ये थोड़ा सा अलग लुक दे देता है। तो ऐसे में आप तमाम तरह के प्रयोग करते हैं कि कैसे इनको हटाया जाए, कभी वैक्स करवाते हैं, कभी थ्रेडिंग करवाते हैं, लेकिन सही मायने में अगर हम अंग विज्ञान की माने, जैसे कि समुद्री शास्त्र में हर एक चीज़ के बारे में बहुत विस्तार से बताया गया है, तो सामुद्रिक शास्त्र क्या कहता है? अगर किसी महिला या लड़की के मूछें हैं तो छोटे बाल हों या बड़े बाल, ये मायने नहीं रखते, मायने ये रखते हैं कि आपके दिख कितने रहे हैं। तो सामुद्रिक शास्त्र क्या कहता है? चेहरे पर या फिर मूछों पे बाल, बहुत सारी महिलाओं के बहुत बाल होते हैं चेहरे पर, हाथों में, तो ऐसे में सामुद्रिक शास्त्र की माने तो स्त्री के मुख पर मूछों के बाल अगर स्पष्ट तौर पर दिखाई दे तो इसका मतलब होता है उनका स्वभाव बहुत गर्म है, यानी चीखने चिल्लाने वाली हैं। ऐसी महिलाएं सिर्फ अपनी बात मनवाने वाली और पति पर हुक्म चलाने में माहिर होती हैं। कभी-कभी तो इनका स्वभाव इतना क्रूर हो जाता है कि अपनी बात मनवाने के लिए किसी भी हद तक चली जाती हैं। ऐसी स्त्रियां पूरे परिवार को अपने तरीके से चलाती हैं और कोई भी बात इनका अगर ना माने तो बहुत जल्दी गुस्सा हो जाती हैं। ये तो सामुद्रिक शास्त्र की हम बात कर रहे हैं, लेकिन और भी निशानियां होते हैं अगर आपके चेहरे पर मूछें आ जाती हैं तो। देखिए, महिलाएं घर की लक्ष्मी होती हैं और ऐसे में चूंकि देवी की संज्ञा है, माँ बाप के लिए सौभाग्य लेकर आती हैं बेटियां, लेकिन सामुद्रिक शास्त्र में सौभाग्य वाली जो स्त्रियां होती हैं उनके कुछ खास विशेष विशेषताएं भी होती हैं। तो आज हम उन विशेषताओं पर बातें न करके ये जानेंगे कि अगर आपके मूछें आ गई हैं तो और क्या होते हैं इसके लक्षण। कई बार तो ये भी कहा जाता है कि अगर किसी लड़की के हाथ पाँव में ज़्यादा बाल है तो ये पति के लिए दुर्भाग्य की सूचक है, और अगर ये बाल काले रंग का हो तो फिर थोड़ा ज़्यादा परेशान करता है। वैसे तो किसी महिला के ओठों पर ज़रूरत से ज़्यादा मूछ होने का मतलब है, यानी बहुत ज़्यादा काले काले बाल हैं, एकदम से दिख रहे हैं, तो ये भी होता है कि इसका मतलब है कि आपके पास सब कुछ है लेकिन आप सुख नहीं भोग पाएंगे। यानी सुख के साधन हैं, शुक्र मजबूत है, आपके पास सब कुछ है, एसी है, टीवी है, पर आराम नहीं है। हम आपसे विदा लेंगे। हर हर महादेव। धन्यवाद।